करें पर फिर आप सभी का स्वागत है आई ये देते हैं एक्ससाइज 7.1 का कोश्चन नमबर 5 और कोश्चन नमबर 5 की स्टेटमेंट देखके आप गबराना मत कोश्चन बिलकुल इजी है एक ही फोर्मुला है दूरी सुत्तर उसी के बेश पिसारे कोश्चन चल रहे हैं तो कोश्चन नमबर 5 है हमारे पास किसी करक्षा में 4 मित्तर बिन्दुओं U, U, C, U, D पर बैठे हुए हैं जैसे आकरती 7.8 में दर्शाया गया है तो यह हमारे पास आकरती 7.8 है तो 4 मित्तर उसी लिए इस क्लास के अंदर बैठे हुए हैं किसी कख्षा के अंदर आती हैं और कुछ मिनट तक देखने के बाद चम्पा चमेली से पूछती है क्या तुम नहीं सोचती कि A B C D एक वर्ग है चमेली इससे सहमत नहीं है दूरी सुतर का पयोग करके बताइए कि इसमें कौन सही है यहां पर एक पहली के रूप में कुश्ण दे लिया कि कलास के अंदर चार चमेली कलास में आते हैं और वो उन चारे चात्रों को बैठा हुआ देखते हैं और फिर उसके बाद वो चमपा चमेली से कहती है कि यह जो चार चात्र बैठे हुए है यह इस तरह से बैठियू है कि जर इन चारों पॉइंट्स को मिला दे उनकी स्थिती को अपस में मिला दे तो यह एक वर्ग बढ़ेगा लेकिन चमेली इससे सहमत नहीं है तो वो यह कहले है कि वर्ग नहीं बढ़ेगा तो इन में से कौन सही है, चपप सही है, या फिर चमयली सही है, यह हमें बताना है, तो एक बार फिर से स्टेटमेट पढ़ लेते हैं ताके, क्योंकि स्टेटमेट जब तक आपको अच्छी तरह से क्लियर नहीं है तब तो कॉश्यन तो यहां पर इन पूजिशन इस पर बैठे हुए है अब यहां पर जैसे आकरची में दर्शा आएगा है चमपा चमेली रक्षा के अंदर आते हैं और कुछ मिनट तक देखने के बाद चमपा चमेली से पूछती है कि क्या तुम नहीं सोचती कि कि ABCD ए एक वर्ग है कि जो ABCD वनेगा एक वर्ग वनेगा यहां पर चमेली से साहिब पूए को इसमें हमें यह जो है अगर हम इसको मिला दे छाया चमिली यह अस्कि को बात हो रही नौन है अब आपर रहे तो बनाया नहीं है अब यह जो आपरिती है इसे तो चेक करना कि यह रहा है हमें रफ सेट बनाए ना तो अब वर्ग यह जो आपरिती है वर्ग की क्या परिवाष है देको इस चत्रबूर्ः है वो वर्क अब बनेगी एक चत्रबुज है वो वर्क अब बनेगी जब मैं इसको A, B, C, D, A चत्रबुज है हमारे पास तो यह वर्क अब बनेगी जब इसकी चारों बुजाएं बराबर हो A, B, B, C, C, D और A, D यह चारों यह तो हमारे पास सम चत्रमज़ में भी होता है, तो यह बारत का उपने भी जब इसकी चारों बुजाएं बराबर हो और पर्थीय को नब बेट के लिका हो, या फिर हम यह कहें कि इसके दोनों विकरण भी आपस में बराबर हो, यह तो हमने किसके लिए लिए, बुजाओं के और यह किसके लिखेनेएगे लिखेने चारो गुझाए बराबर को समचतर बए भी होती है लेकिन समचतर कुझ को वीकरन है वो बराबर नहीं होती है तो यह आख्को ज्यान आख्या है अब जोart यो select administer機格 कैस57 अचाया twenty student थे, जो 4-6 थे, उसकी जो positions है, उनके जो points से हो देख रहते हैं, अब देखो A point आई हो, इसके coordinate देखते हैं, पहले X coordinate रिखते हैं, तो यहाँ नीचे आएंगे, जो 3 पर आएगा, तो यह और जाएगा, वारे पास 3 पोरिकर जाएगे, तो यह 4 पर, तो A जो point आए हो रहा रह हैं, जो जाएगा 9 और 4, तो यह आजाएगा हमारे पास 9, 4, D, D पे हमारे पास 6 और 1, तो D के हमारे पास हो जाएगे, 6 और 1, तो यह 4 points हमारे पास रही देख, अब यह 4 points आभी मिलगे, तो यहाँ पर दिख लेते हैं, एक बाद, कि A हमारा जो point है, वो है 3, 4, B हमारे पास जो point है, वो है 6, 7, C हमारे पास जो point है, वो है 9, 4, और D हमारे पास जो point है, वो है 6, 0, 1, अब हमें यह चेक करना है, जो इससे जो याक्रिती बनी है, यह वर्ग है या नहीं है, तो हम निकालते हैं, भुजा, यह भी निकालते हैं पहले, भुजा, यह भी, लंबाई, यहाँ सिदा AB मी लिख सकते हैं, AB का मतलब, AB की लिख सही है, तो यहाँ एक बार 4 लिख देते हैं, क्या, X2-X1, इसका बार, प्लस Y2-Y1, इसका बार, तो इसका बोलेगा, वार्ग मोल, यहाँ पर हमारे पास आजाएगा, अब हम इसको AB लिख देते हैं, AB, तो देखते हैं कितना बनेगा, 6-3, इसका बार, और 7-4, इसका बार, अब देखो, 6-3, तीन का बार, नो हो जाएगा, 7-4, 3, तीन का बार, हमारे पास 9 जाएगा, यह होगा, हमारे पास बार, इसको लिख सकते हैं, 9 गुणा में 2, और 9 से 3 बार, जाएगा, तो जो AB है, गुजा AB, उसकी जो लंबाई है, वा तिकनी है, 3 बार, दो, मास देख, इसी तरह से हम क्या निकालते हैं, गुजा, BC की लंबाई, इसी तरह से हम फॉर्मुला अप्लाई करते हैं, इसमें BC के लिए चलेगे, अभी हो जाएगा, 9-6, 9-6 और 4-7, 4-7, तो यहाँ पर, हम इसको BC ही लिख देते हैं, 9-6, तीन का वर्ग, 9 हो जाएगा, 4-7, सat 9-3 मानेगा, लेकिन स्केर करेंगे, वर्ग करेंगे, तो 9 मानेगा, तो यह वर्गूल 18 ही होगे, यह वर्गूल अठा रही bytes था, वह भी पॉर्गूल ता निकालते हैं, क्य क्यों निकालते हैं, क्यों और जिए हमहसिए क्यों क्या आ गया, बुजा BC तो किसी तरह से बुजा CD की लंबाई तो बुजा CD की लंबाई अगर हम देखे CD पर आजाए हम 6-9, 6-9 इसका वर्ग हो जाएगा प्लस 1-4, 1-4 इसका वर्ग हो जाएगा यह हमारे पास आगा 6-2,-3, 6-2 हमारे पास माइनस 3 रजाएगा, तो माइनस 3 का वर्ग करेगे तो प्लस का नौँ बनेगा 1-4, माइनस 3 इसका वर्ग करेगे तो प्लस का नौँ बन जाएगा हमारे पास तो CD हमारे पास आगी, वर्गमूर 18, इसको भी हम मिल देंगे, 3 वर्गमूर जो मार्क करक, इसी तरह से हम निका लेगे, भूजा, AD, AD कर लोगे, DA कर लोगे, की बात है, की लंबाई, पोटी, इस से फिर हम फॉर्मूला अप्लाइ कर देते हैं, यहां से दिखते हैं, क्या मनेगा, AD, AD, चे माइनश तीन, इसका वर्ग हो जाएगा, प्लस, एक माइनिस चार, इसका वर्ग हो जाएगा, यह बात किलियर होगी कि यह हमारे पास यह तो समचतर पुझ है या गरवर्द है अब आके इसके विकार्ड में और चेक कर लेते हैं तो विकर्ड विकर्ड AC की लंबाई तो हमारा विकर्ड AC उसकी लंबाई देखते हैं कितनी होगी विकर्ड AC A और C लेगे हो 9-3 9-3 इसका वर को जाएला और 4-4 4-4 इसका वर होगी AC लेदे न A और C तो 9-3 4-4 तो 9-3 6-6 का वर करेंगे तो 36 आगया और यह 0 आगया तो वर्टूर 36 से हमें कितना मिलगा 6 मारत रहे यह हमारे पास विकर्ड AC की लंबाई या इसी तरह से हम लिखेंगे कि विकर्ड BD की लंबाई BD 6-6 इसका वर्ट हो जाएगा प्लस 8-7 8-7 इसका वर्ट हो जाएगा तो यहाँ पर 6-6 जीरो 0 का वर्ट तो 0 होगा 1-7 मारत यह जीरो आगया जाब वर्ट तो 36 बनेगा तो यह वर्ट मुल 36 तो इससे 6 मात रगाए अब आपके तो दोनों विकर्ड भी ब्राबर आदेगे तो हमारे पास क्या हो लिया है दोनों विकर्ड भी ब्राबर आदेगे तो हम लिख सकते हैं के चत्रबुज A, B, C, D में चत्रबुज A, B, C, D में A, B ब्राबर है, B, C ब्राबर है, C, D ब्राबर है, A, D यह क्या है गुजाई यह हमारे पास गुजाई होगी और A, C ब्राबर है, B, D यह क्या है हमारे पास विकर्ड तो चारों बुजाई ब्राबर हैं दोनों भी करन ब्राबर है इसका मतलब यह क्या है एक वर्ग है तो हम क्याने कहलें कि हाँ A, B, C, D एक वर्ग है तो यह हमारे पास इसका अंसार थे पहरे बच्चों यह था हमारे पास कोशन नमर 5 काफे इंटरस्टिक कोशन था बस यह है कि आपको इसमें जो दूरी सुतर है वो छे पार अप्लाई करना पड़ेगा सुतर दूरी सुतर ही अप्लाई हुआ इसके अलावा कोई और सुतर अप्लाई नहीं हुआ बस आपकी understanding है कि आपको वरत के बारे में वरत के जो गुण है वरत की जो प्रोपर्टी है उसके बारे में आपको पता है यह नहीं है उसके बेस पर यह कोशन चलो रहे हैं तो प्याले बचों यह था हमारे पास कोशन नुबर फाइफ प्याले बचों देखते हैं कोशन नुम्मर 6 में कहा गया है कि निमलिखित बिंदू द्वारा बनने वाले चत्रबुच का परकार यदी कोई हो तो यह निकिए अगर कोई चत्रबुच बन रहा है तो बताईए तता अपने उत्तर के लिए कारत भी दीजिए और जो आपका अंसर आएगा उसका कारण भी हमें देना है यह निकिए इसके तीन पार्ट है कोशन की हमें चार बिंदू दिये हुरे हैं और इन चार बिंदू से किस प्रकार का चत्रबुच बन रहा है यह हमें बताना है अब देखो प्यारे बच्चों यह बिल्कुशन न पर फाई में हमारे पास चार बिंदू से थे हमारे पास तो उसमें हमने क्या चेक किया था कि इन चार बिंदू से मिलाने को जब हम मिला देंगे तो वरक बने यह नहीं बनेगी तो वरक का जो गुन है उसको हमने जाचा और फिर पाया कि वह वरक थी तो इस तरह से कोई भी अगर हम एक चत्रकुछ के चार बंदू लेते हैं बालगों कोई इस छार बंदू है K, B, C और D, हैनि कि इस तरह से 4 बंदू है हमने वैसे इन कुछ भी हो समता है, हमने इस चार बंदू लेते हैं. तो इन 4 बंदू से जो चत्रकुछ बने रिगी, वो कैसी होगी ? इसके बारे में उताना है आगी है, अब जो चत्रुपुझ होगी हमारे पास, वो जो चत्रुपुझ आवे मिलेगी, वो वर्द भी हो सकती है, वो सम्चत्रुपुझ भी हो सकती है, वो आयत भी हो सकती है और वो समानंतर चत्रबूज भी हो सकती है वो वरण भी हो सकती है सम्चत्रबूज भी हो सकती है आयत भी हो सकती है और समानंतर चत्रबूज भी हो सकती है अब दो कोई भी चतुर्पुज वर्ग कपड़ती है जब उसकी सारी पुजाए बराबर हो और दोनों विकर्ण बराबर हो यानि कि आपको चाहे वर्ग सिद्ध करना है चाहे समारंतर चतुर्पुज सिद्ध करना है चाहे आयक सिद्ध कर रहा है, चाहे समचत्रबुज और समचत्रबुज और समचत्रबुज शिद्ध कर रहा है, हमें क्या करना पड़ेगा? एबी बुजा, बीसी बुजा, सीडी बुजा और एबि ये बुजाएं निकालनी पड़ेगा? जैसे कि हमने, पांचवों कोशन में निकाली इसी तरह से, एसी विकर्ण और बीडी विकर्ण A C और B D यह हमें विकर्ण निकालने पड़ेगें यह निकि छे बार हमें दूरी सुथर लगाना पड़ेगे अब केसी बात करते हैं बार वोज चारों भूजायें ब्राबर आजती हैं A B B C CD और A D ब्राबर आगी और विकार्न भी ब्राबर होगी, AC और BD भी ब्राबर होगी, तो वो क्या मने ंदी? WhatsApp होगी. तो आपको तो क्या करने है? चाएं किलने से कुछ भी प्रूव करना है या जचेक करना है. तो आपको तो ये 6 बार दोरी सुत्तर लगाना है, AB निकालना है, BC निकालना है, CD निकालना है, AD निकालना है, AC निकालना है और BD निकालना है अब अगर चारों पुझाएं बराबर हैं और दोनों विकरन बराबर हैं तो वो क्या बन जाएगी वर बन जाएगी दूसरा केस अगर हमारे पास चारों बुजाएं तो ब्रभर है A, B, B, C, C, D और A, D ये तो ब्रभर है लेकिन विकर ब्रभर नहीं है तो इसका मदद और वो क्या होगी? सम चत्रुबुज होगी वो हमारे पास क्या होगी? सम चत्रुबुज होगी इसी तरह से आयत में, अब आयत में क्या होता है, आमने सामने की बुझाये बराबर होती है, और दोलों विकान बराबर होती है, आमने सामने की बुझाये बराबर है, तो अगर AB और CD बराबर है, इसके सामने ये, और AD और BC बराबर है, AD और BC बराबर है, आमने सामने की बुझ तो रहे बरावर है और दोनों विकारन लेखत है, ac और bd यह बरावर है, तो वो क्या हो जाएceğizective? आये, जो चैत्रकुर्कुज होगी, क्या होगी? आयेट होगी, चैत्व तरह से समानने तरह चैत्रकुज मेंजया अबता है आपने सामने की बुझाएं तो ब्रापर होती है लेकिन विकर्ण ब्रापर नहीं होते हैं यानिके AD और CD ये हमारे पास ब्रापर हो जाएगे और AD और BC ये भी ब्रापर हो जाएगे तो बुझाएं होगी आपने सामने की और जो भी करना है AC और BD ये आपस में ग्रावन नहीं होगे तो वो क्या बढ़ जाएगी समाल तर चत्र के बढ़ जाएगी अब देखो पेरे बचो चाहिए कोई भी केस हो आपको छे बार दूरी सुतर लगाना है और फिर चेक करना है कि इनमें से को उसी बात बनती है तो उसके हिसाब से हमारे ये क्वेशन है अब ये क्वेशन पिल्टू फाइल क्वेशन की तरह है आपको ही सोन करना है अगर आप आपने दूरी सुतर को समझ लिया है तो आप इस कोईशन को बहुत अच्छे से कर सकते हैं लेकिन अगर आप से एक कोईशन नहीं होता तो इसका मतलब आपको अभी दूरी सुतर अच्छे से समझ नहीं आया और फिर शुरू से आप पूरी की पूरी अक्साइस को इस अब आपने शे बार दूरी सुतर लगाया और सारी बुझाए और दोनों विकर्ण निकाले तो चारों बुझाए बराफ़र आएगे और दोनों विकर्ण बराफ़र आएगे इसमें ये वड़ा लग जाएगा इसी तरह से जिसका तीसरा पार्ट है उसका जो अंसर है समांतर चतुरूज इसका अंसर है समांतर चतुरूज इसका अंसर है यानिके AB और CD बरापर आजाएगा, AD और BC बरापर आजाएगा, और AC और BD बरापर नहीं आएगा, अगर यह बरापर आजाता तो फिर क्या बन जाता, आए बन जाता, इसमें portion number 5 में भी, portion number 6 के first part में भी और third part में भी same situation है, कोई ज्यादा फ्रच नहीं है, तो आप इसको complete कर probability है, तो इसका कैसे पता चलेगा, वो देखते हैं, इसको जो second part है, वो देखते हैं, इसमें कहा गया है, कि यह चत्रबूज ही नहीं है, तो हमें तो क्या करने हैं, हम तो क्या करेंगे, sides निकालेंगे, हम तो इसी तरह से इसको points माल लेगे, second part में, यह हमारा A point, यह B point, यह C point और D point, तो हम क्या करेंगे, A पे निकालेंगे, 3D, 3, minus हो यह, minus 3 है, तो plus का 3 हो जाएगा, X2 minus X1 स्केर, plus Y2 minus Y1, 1 minus 5 स्केर, यहां से हमारे पास आ जाएगा, 6 का स्केर, यह 36 हो जाएगे, 36 हो जाएगे, 1 minus 5 माइनिस के 4, minus के 4 का स्केर करेंगे, तो plus 10 हो जाएगे, 36 और 46 और 10 बाव, तो अगर आप इसको दिरना चाओ, तो 4 बुला में 13 लिख सकते हैं, तो 4 से 2 वर्बूल, 13 हो जाएगे, तो यह आगे हमारे पास एक जाएगे, अब निकालते हम BC, BC, अब BC के लिए देखते हैं, BC, X2 minus X1, 0 minus 3, इसका बर बो जाएगा, और 3 minus 1, इसका बर बो जाएगा, 0 minus 3 minus 3 का बर बो जाएगा, 3 minus 1, 2 से हमारे पास चाओ, तो यह वर्बूल, 13 हो, इसी तरह से हम, क्या करते हैं, CD निकाल लिखते हैं, CD, अब देखो CD हमारे पास क्या होगा, CD, minus 1, और यह minus 0, plus, minus 4 और minus 3, x2 minus x1, और y2 minus y, यहां से, minus 1 की बनेगा, minus 1 का स्केर तो यह की होगा, यह minus 7 बनेगे, अब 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 आएगा, जब minus 1 का स्केर, बर करेंगे, जब हम, तो प्लस के उनेंचस हो जाएगे, तो यह 50 बन जाएगे, तो हम इसको लिख सकते हैं, 25 बना में 2, और इसके आजाएगा, 5 बना में 2, इसी परे से हम क्या निकाल रहते हैं, AD, AD हमने जब निकाला, AD हम निकालते हैं, माइनस 1 और यह प्लस का 3 हो जाएगा, माइनस 1 और माइनस माइनस 3 तो प्लस का 3 हो जाएगा, इसका स्केर, और माइनस 4 और माइनस 5 इसका स्केर, इसमें से यह मैं जाएगा, अब यहां से हमारे पास, माइनस 1 और प्लस का 3, 2 रह जाएगे, दो रहे जाएंगे, दो का स्क्यर्ट करेंगे, तो चार हो जाएगा, माइनस चार और माइनस पाच, माइनस नो, तो नीननी इकस्सी, प्लस का जाएगा, यह हमारे पास आजएगा, तो चस्सी, अब देखों, यहाँ से तो, सादर यह लोगा है, विकानों देखेर, AC, AC, AC है हमारे पास, A और C के लिए, 0 प्लस 3 वा जाएगा, इसमेद से माइनस करेंगे, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस 3 माइनस 5, इसका स्केर, यह 9 वा जाएगे, प्लस, माइनस 2 का स्केर करेंगे, तो चाव जाएगे, यहाँ जाएगे हमारे पास, स्टेटा, और BD, यह दे भी कावलों, तो BD भी हम अगर हम करते हैं, तो, माइनस 1 और माइनस 3, इसका स्केर करेंगे, प्लस, B और BD, माइनस 1 यह माइनस 3 और माइनस 4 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 और माइनस 5 और माइनस 25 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 और लेकिन आप एक चीज इसमें देखें, कि यहां पे आप इसको और इसको ज्यान से देखें, हमारे पास क्या है, कि BC और AC प्लस AC, BC प्लस AC, BC कितना हो रहते रहे, और AC पी कितना है, वर्भूल ते रहे, और AC पी कितना है, वर्भूल ते रहे, बराबर है, AB, BC प्लस AC बराबर है AB, क्यों, क्योंकि वर्भूल ते रहे, किसके बराबर है, दो वर्भूल ते रहे, यह लिखने की जूरूथ नहीं है, तो वैसे आपको सुम्झाने के लिए लिखा है, अब आप देखें कि BC प्लस AC किसके बराबर है AB के बराबर है अब आप सोचके देखें कि BC और AC का जोड़ AB के बराबर है इसका मतलब कुछ ऐसे ही नहीं हो इस सिच्वेशन कि यहाँ A है और यहाँ B है तो बीच में कहीं C है BC यहाँ प्लस AC कि यहाँ इसके बराबर होगा AB के बराबर होगा यहाँ उसका ऐसे दिखो AC प्लस BC इसके बराबर है AB के बराबर है तो इसका मतलब जो बिंटु है बिंटु A, B, और C सरे के बिंटु है सरे की बिंटु है अगर तीन बिंटु एकी रेखा पे होगे एक, दो, तीन अगर यह तीन बिंटु एकी रेखा पे होगे ACB तो चोथा बिंटु D कहीं भी हो यहाँ पे हो माल लो तो इसको जब बिलाएगे तो ट्रेगल बनेगी त्रीबुज बनेगी, चत्रबुज बनेगी जब तीन बिंटु एकी रेखा पे होगे तो चोथा बिंटु जहाँ बजी लगा लोगे यहां लगाओगे तब भी ट्रेगल बनेगी यहां लगाओगे तब भी ट्रेगल बनेगी कहां बंजी लगा लोगे उसको ट्रेगल ही बनेगी वह हमारे पास फिर चत्रबुज नहीं बनेगी तो इसकेस में चत्रबुज नहीं बनेगी यह इसका answer हो यहां पुरा लिखना चाहों तो पुरा लिख सकते हो कि बिंदों A, B, C और D से चत्रगुज नहीं बनती है क्योंकि A, B, C सरे की बिंदो है तो प्यारे बच्चों यह है हमारे पास question number 6 तो काफी important question है लेकिन understanding based question है आपको इसकी practice करनी है जो अलग part पा वो बैने आपको बता दिया है पास सभी बेसी परे से सारे shape part निकाल लिया है चारों बुझाए निकाल लिया है और दोजों विकरन निकाल लिया है फिर आपको check करना है कि जिस भी परकार की चत्रगुज है उसके जो बुल है वो match करते हैं कि नहीं करते हैं यहां पर देखो कोई है से match नहीं किया तो फिर हमने check किया कि यह तो क्या समस्य आई कि जो 3 point है वो 1 की line पे है अगर 3 point एक लाइन पे होगे तो 1 point बाकी का नहीं भी हो तो तो 3 पुझ बनेगी चत्रगुज नहीं बनेगी जो चत्रपुज बनती ही नहीं है तो चत्रपुज का परकार कैसे बता सकते हूं यहाँ पे जो इसका जो अंसर हुआ हो हाँ यहाँ पर यह चत्रपुज ही नहीं है यही इसका अंसर है तो प्यारे बच्चों यह था हाँ पास question number six